नमस्कार आप देख रहे हैं पुलिस वाला वेब नियूज और मैं हूँ आपके साथ शेतु सिंग कुमार वर्मा ने मीडिया को जानकारी देती हुए बताया कि पुलिस अधिक्षक को सूचन मिली थी कि एक युवक पिस्टल लेकर समान थाना को समान थाना शेत्र के आजाद नगर में किराय के मकान में रहने वाली महिला के घर में रोहित पटेल का नाम का वॉंटेड अपरा तोड़ कर आरोपी को पकड़ने का प्रयास किया लेकिन आरोपी नहीं रही कि इस गोली चलान में किसी को भी गोली नहीं लगी आरोपी गिरफ्त में लेती हुए समान पुलिस ने कड़ी पूछताच की तो पता चला कि आरोपी रोहित पटेल जो फेस्बुक के माध्यम से लड़की की जानकारी एकत्रित करके सुबह उसके घर में दाखिल हुआ जिसकी जानकारी एस पी को ही तो एस पी के निर्देश पर गिरफतार किया गया है पकड़ा गया आरोपी रोहित पटेल भोपाल का वॉंटेड अपराधी जिसने भोपाल पुलिस की उपर भी फायर कर चुका है पकड़े गया आरोपी पुलिस कड़ी पूश्टाच कर रही है और पुलिस ने आरोपी के पास से पिस्ट्रल बरामत कर लिया है पुलिस को सूचना मिली थी कि एक फर्यादी आया है रितू इसके घर में गुसा हुआ है इसने पुलिस को खबर की पुलिस पहुंची तो इस पुलिस को यह दरवाजा नहीं खोलने दे रहा था बड़ी हिक्मत हमने इसे पड़ोशियों घर के माध्याम से दूसरे की आरूपी ने रितू नाम की महिला है इसके उपर फायर भी किया तो इसकी तरफ से 307 का प्रणा पंजीवर दिकल लिया है आरूपी को पकड़ने के लिए पुलिस पर इसने फायर कहनने को सिसके लिए फायर मिस हो गया जिससे को दुरगटना नहीं घटी है आरूपी को हाँ इसमें जानकारी मिलें कि भूपाल में भी इसने इस तरह गया घटना की हुई है उस घटना के बारा में भूपाल से पतासाजी कर रहा है अब इसका रिकार्ड लेने को प्रयास करेंगा भी एक आरवज चल लेए